Hello hello, welcome to the video. इस वीडियो हम देखने वाले हैं entrance exam for the physiotherapy. Physiotherapy मतलब जो bpt का कोर्स होता है उसके लिए कौन-कौन से Entrance Exams इंडिया में होती है और 2023 में कौन-कौन से एग्ज़ाम्स अभी होने वाली है जिसके फॉर्म्स आप लोग डाल सकते हैं। तो सबसे पहले आपको बता दूं IPUCET ये एक एग्ज़ाम होती है जो कि ये काफ़ी एक वेल नोन एग्ज़ाम है। ये जितने भी हमारे IPU कॉलेजेस है उनके लिए एग्ज़ाम होती है जिसमें कि आप फिजियोथेरेपी कोर्स कर सकते हैं। सेकंड इज़ BCECE। आप लोग को क्या करना है कि आप लोग को इसकी लिस्ट बना लेनी है जो भी मैं एग्ज़ाम्स बता रहा हूँ, और फिर आपको इनकी वेबसाइट्स पर जा कर के विजिट करना है। इनकी जो वेबसाइट होती है, अगर आप गूगल पर सर्च करेंगे BCECE तो आप लोग को इसकी वेबसाइट मिल जाएगी। सो फिर आपको वहाँ पर जा कर के देखना है कि इसकी Dates वगैरह क्या है, ठीक है। इसके अलावा कौन सी होती है IEMJEE, ठीक है। ये जो अपनी इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी है बट ये हमारे फिजियोथेरेपी वाले एग्जाम्स भी कराती है। इसके अलावा L P U NEST, L P U NEST जो है, LPU यूनिवर्सिटी जो है, लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी, तो उनकी भी एग्ज़ाम्स होती है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर है NILDCET, तो ये भी एक एग्ज़ाम है जो कि आप दे सकते हैं। देन CPNET, ठीक है, आप लोग को नोट करते जाना सर एग्ज़ाम्स। इसके अलावा doctor D Y Patil all India post graduate physiotherapy, I think so ये वाली पोस्ट ग्रेजुएट के लिए है। इसके पहले वाले मैंने जितनी भी बताई है ये सारी bpt के लिए है, और ये वाली जो है DY पाटिल वाली, ये लोग पोस्ट ग्रेजुएट वाली एग्जाम है, ठीक है। इसके अलावा ये आपने अगर नोट कर लिया, इसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि जो अपना अंडर ग्रेजुएट, जो आपको अंडर ग्रेजुएट आप कोर्स करने वाले हैं bpt में, तो उसके लिए आपको Eligibility क्या रहेगी। तो आप लोग यहाँ पर देख रहे हैं आपको ट्वेल्थ पास करना पड़ेगा बायोलॉजी से, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी से, तो ये आपके Eligibility क्राइटेरिया है, एटलीस्ट आपको इतना पढ़ना पड़ेगा। इसके बाद आपको एडमिशन प्रोसेस क्या रहती है। एडमिशन प्रोसेस देखो यहाँ पर दो तरीके से एडमिशन होते हैं फिजियोथेरेपी में। तो दो तरीके क्या है यहाँ पर आप देख रहे हैं, एक होता है काउंसलिंग बेस्ड एडमिशन और एक होता है मेरिट बेस्ड एडमिशन। इसका मतलब क्या हुआ कि काफ़ी सारी ऐसी यूनिवर्सिटीज़ है, जैसे कि मैंने आपको यूनिवर्सिटीज़ के नाम बताए थे, LPU और ये IPU है ना। तो ये जो सारी यूनिवर्सिटीज़ है इनमें काफ़ी जगह ये होता है आजकल की NEET का जो स्कोर है वो यूज़ करा जाता है। जो NEET entrance exam होती है MBBS के लिए, तो उसका स्कोर यूज़ करा जाता है। तो आप लोग, आप लोग को NEET एग्ज़ाम भी देना चाहिए मेरे हिसाब से, बिकॉज काफ़ी सारी यूनिवर्सिटी जो है वो आजकल NEET एग्ज़ाम का स्कोर यूज़ कर रही है, ठीक है। इसके अलावा आप लोग को जो दूसरा प्रोसेस है वो ये है कि आपका जो ट्वेल्थ का स्कोर है, काफ़ी यूनिवर्सिटीज़ में आजकल ट्वेल्थ का स्कोर भी यूज़ करते हैं, तो आप लोग को ट्वेल्थ में भी अच्छा स्कोर करने की कोशिश करनी है, ठीक है, अगर आप फिजियोथेरेपी के बारे में सोच रहे तो। इसके अलावा Top Colleges कौन कौन से फिजियोथेरेपी के इंडिया में, तो देखिए यहाँ पर आपको दिख रहा है, देखो क्रिश्चियन मेडिकल कॉलेज वेल्लोर, नियोलेटिक University Kolkata, then Madras medical college Chennai. आप लोग को क्या करना है कि आपको अगर इनमें एडमिशन लेना तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको जा करके इनकी वेबसाइट्स को विजिट करना पड़ेगा, ठीक है। जैसे कि C G S I P U New Delhi, तो आप लोग को इसकी वेबसाइट पे जाना है और विजिट करना है कि वहाँ पर एडमिशन कैसे होते हैं। अगर इनमें से कोई इंस्टीट्यूट आपके घर के पास है तो बेटर है कि आप लोग वहाँ पर विजिट करके देखें, आपके आसपास का जो भी फिजियोथेरेपी कराने वाला इंस्टीट्यूट है तो आपको इसके बारे में ज़्यादा पता चल जाएगा। तो this was a short video regarding physiotherapy. I hope so आपको मैंने कुछ Entrance Exams के बारे में बताया है और आप लोग इसके बारे में और पता करेंगे। आपको अगर कोई भी डाउट होता है तो आप लोग मुझसे पूछ सकते हैं। Thank you so much.